Hello and welcome to Study Norms. दोस्तों आज हम इस वीडियो में अगला इंपॉर्टेंट STATIC GK, देखिए हम बात करते हैं Jammu and Kashmir police constable की, और मैंने आपको बोला कि हम कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ेंगे और उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में सबसे पहले हमने बात की कि हम पढ़ेंगे STATIC GK, ठीक है, STATIC GK जिसमें national park, wild life sanctuary, biosphere reserves, आपके आर्ट एंड कल्चर के कई सारे टॉपिक्स होते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं हम कवर करेंगे क्योंकि एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा है, तो ये हम क्या आपका अगल पढ़ेंगे, ठीक है। पहले हमने कल की वीडियो में देखा था हमने classical dances of India, classical dances of India. आज की इस वीडियो में देखेंगे folk dances of India. आज की इस वीडियो में देखेंगे folk dances of India. Classical dances, folk dances are the parts of art and culture of India, और STATIC GK का भी पार्ट है, समझ गए। तो आपको ये आज पढ़ना है दोस्तों। जब भी हम फोक डांसेस की बात करते हैं दोस्तों, फोक डांसेस की बात करते हैं तो इंडिया में इतने फोक डांसेस हैं कि जिसको याद करना इम्पॉसिबल है। बहुत ज़्यादा फोक डांसेस है। एक ही आप देखेंगे स्टेट में 10-10 20-20 फोक डांसेस है दोस्तों, ठीक है जी। 10 भी मान के चल रहे हैं, अगर हमारे 28 स्टेट्स हैं तभी भी 280 फोक डांसेस हो जाएंगे, तो इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। बट फिर भी हम कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक से, निमोनिक से इसको याद करने की कोशिश करेंगे। मैं आपको याद करवाने की कोशिश करूंगा। बहुत ज़्यादा तेज़ी में, हड़बड़ाहट में इसको हमने नहीं पढ़ना है, बहुत तरीके से आराम से इसको हम पढ़ेंगे। और इसको दोस्तों हम पार्ट्स में पढ़ेंगे, जितने भी पार्ट बने, 2 पार्ट बने, 3 पार्ट बने, हम इस पार्ट में पढ़ेंगे। ये है आज का हमारा पहला पार्ट, पहला पार्ट ऑफ फोक डांसेस। इसमें हम कुछ स्टेट्स के फोक डांसेस देखेंगे निमोनिक की मदद से, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद दोस्तों आपको ये बताना चाहूँगा, अच्छा चलो बाद में बताऊँगा आगे। चलो भाई, folk dances of India, folk dances of India दोस्तों देखें दोस्तों, अगर आप इंडिया की बात करें दोस्तों, इंडिया कहाँ से स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों? हमारी स्टेट जम्मू एंड कश्मीर। तो दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर तो हम जम्मू एंड कश्मीर में भी अच्छे से पढ़ेंगे, तो जम्मू एंड कश्मीर को हम होल्ड पर रखते हैं, उसके बाद चेक करते हैं दोस्तों, ठीक है। वो क्या है आपका पंजाब है, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर से नीचे उतरेंगे तो पंजाब, पंजाब के साथ में दोस्तों हरियाणा, हरियाणा के साथ में यहाँ पे ऊपर देखेंगे हिमाचल, हिमाचल उत्तराखंड, ठीक है। देन इसके बाद में उत्तर प्रदेश यानी कि नॉर्दर्न इंडिया, ठीक है दोस्तों। नॉर्दर्न इंडिया के बाद में सेंट्रल इंडिया, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। देन दोस्तों आपका ईस्टर्न इंडिया, बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, ये देखेंगे। देन दोस्तों आपका वेस्टर्न इंडिया, राजस्थान और गुजरात। फिर दोस्तों ये हमारा साउथ इंडिया रह जाएगा और नॉर्थ ईस्ट रह जाएगा दोस्तों। देखेंगे कितने भी पार्ट बनेंगे उतने हम पार्ट्स में इसको डिस्कस करेंगे दोस्तों। नंबर 1, पंजाब के वैसे आपको बहुत कम डांसेस पे सवाल आता है बिकॉज फेमस है ज़्यादा दोस्तों, ठीक है। चलो भाई अब हम वो पढ़ेंगे जो कि लेस फेमस है और एग्जामिनेशन के लिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। चलो अब पंजाब की डांस की बात करेंगे तो दोस्तों नंबर 1 है गतका, पहले नाम देख लो, गतका। दूसरा डांस है दोस्तों झूमर, तीसरा डांस है दोस्तों किकली, चौथा डांस है आपका भंगड़ा एंड पांचवा डांस है आपका लुडी।
लुड्डी है ही जमालो, कभी आपने सुना होगा ये गाना, बड़ा फेमस गाना है, ठीक है। अब दोस्तों भंगड़ा तो आपको पता ही है दोस्तों, वर्ल्ड फेमस है भंगड़ा, भंगड़ा को तो आप छोड़ दें दोस्तों। नाउ दोस्तों वन बाय वन इनके बारे में बात करेंगे, इस पे कोई ट्रिक नहीं लगाएंगे, ये आपको सीधा याद करना दोस्तों। गतका, गतका दोस्तों कहीं ना कहीं आपने अपनी ज़िंदगी में देखा होगा, गतका जो है ये एक मार्शल आर्ट की कैटेगरी है, इसको डांस की कैटेगरी में भी रख देते हैं, ये मार्शल आर्ट्स है दोस्तों। हालांकि ये एक स्पोर्ट्स की कैटेगरी में भी आता है दोस्तों, याद रखना, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपने देखे होंगे अक्सर आपने ब्लू कलर के निहंग सिख देखे होंगे, निहंग, ठीक है, ठीक है। ये देख रहे हैं आप ब्लू कलर में, ये दोस्तों लड़ रहे हैं, स्वॉर्ड फाइटिंग कर रहे हैं, जंपिंग जैक्स हो रही हैं दोस्तों, कलाबाजियां हो रही हैं, ठीक है, स्वॉर्ड से लेके फाइट कर रहे हैं दोस्तों, रिम आप देखेंगे साइकिल कैसे से ले रहे, फायर वर्क हो रहा है दोस्तों, जंप्स लगाए जा रहे हैं। ये मार्शल आर्ट्स हैं दोस्तों, आपके इंडिया में कई सारे आपको मार्शल आर्ट्स देखने को मिलेंगे दोस्तों, ठीक है जी। आपको देखें तांगता देखने को मिलेगा, तोड़ा देखने को मिलेगा दोस्तों, देन उसके बाद कलरी पट्टू केरला में देखने को मिलेगा दोस्तों। नाउ दोस्तों गतका मिलता है पंजाब का, मार्शल आर्ट्स में अलग भी कर दूंगा दोस्तों, याद रखें। तो गतका आप देखेंगे क्या है, स्वॉर्ड डांस है एक तरीके का, बोल रहा जी वुडन स्टिक भी हो सकती है, स्टिक फाइटिंग भी हो सकती है, बट यूजुअल दोस्तों ये एक्चुअल तलवारें ही होती हैं। देखेंगे कभी भी मेलेज में, फेस्टिवल में, गुरुपूरब में, ये आप दोस्तों इसकी एग्जीबिशन होती है, आप देखेंगे ये परफॉर्म करते हैं दोस्तों, आपकी जब झांकी वांकी निकाली जाती है, याद रखना। तो बड़ा फेमस है, पंजाब से अगर आया तो आपको ये पूछा जा सकता है दोस्तों, ठीक है। अगला दोस्तों आपका डांस है झूमर। झूमर मतलब झूमना, स्वे करना दोस्तों, ठीक है। डांस में हम झूमते हैं ना, झूमर का मतलब दोस्तों क्या है, कम्स फ्रॉम झूम, झूमना दोस्तों, sing. This dance is performed in circle the tune of emotional songs. इसको छोड़ दें दोस्तों। दोस्तों आपने भंगड़ा देखा है, भंगड़ा की तरह ही ये डांस आपको देखने को मिलेगा। झूमर, झूमर आप कह सकते हैं कि भंगड़ा का एक पार्ट है दोस्तों, ठीक है। इसमें आप देखेंगे सारे के सारे डांसर इस तरीके से सर्कुल हो जाते हैं, देन स्टेप्स को फॉर्म किया जाता है दोस्तों, होता भंगड़ा ही है। नेक्स्ट है दोस्तों किकली। किकली वेरी इंपॉर्टेंट लड़कियों के लिए। लड़कियों ने आपने देखा होगा अभी बचपन में भी क्या करती, ऐसे क्रिस क्रॉस करके आर्म्स पकड़ के देन गोल गोल घूमती हैं। किकली का मतलब इस तरीके से गोल गोल घूमना, किकली पौनी पंजाबी में बोलते हैं किकली पाइए, ठीक है, पंजाबी में बोलते हैं किकली पाइए आइए। जम्मू कश्मीर में भी आपको देखने को मिल जाता है ये, बट जम्मू के रीजन्स में किकली ये आप देख सकते हैं लड़कियों का पेयर बनता है दोस्तों, पेयर होता है, एक लड़की इस तरफ इस तरफ, हमारे यहाँ पे भी है दोस्तों, इस जब हम पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा। Kikli is a popular female folk dance performed by two holding hands, ठीक है जी, याद रखना। अदर ईच अदर, उनको एक दूसरे को घुमा रहे हैं सर्कल में, balancing their position and circular motion दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट है भंगड़ा और अगला है लुड्डी। लुड्डी दोस्तों कुछ नहीं, भंगड़ा के अंडर ही आता है लुड्डी भी, इसको बोलते हैं लुड्डी पानी, यानी कि एक किस्म का स्टेप होता है दोस्तों, ठीक है जी। लुड्डी क्या है, एक किस्म का स्टेप ही होता है, याद रखना दोस्तों, इसको आप सीधा याद करोगे, ठीक है। गतका, भंगड़ा, चूमर, लुड्डी ते किकली, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। सिंपल, ये पंजाब है, सिंपल है, ये आपको पता होना, इसमें कोई ट्रिक लगाने की हमें ज़रूरत नहीं है दोस्तों। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश पंजाब के साथ में बाउंड्री स्टेट हिमाचल प्रदेश दोस्तों, ठीक है। चलो हिमाचल प्रदेश से पहले आप देख लेते हैं हरियाणा देख लो दोस्तों। हिमाचल प्रदेश से पहले आप देख लें हरियाणा, ठीक है जी। नाउ दोस्तों हरियाणा की जब हम बात करेंगे, हरियाणा की जब हम बात करेंगे, हरियाणा में आपको एक डांस देखने को मिल रहा है फाग, फाग, डाफ, डाफ मीन्स डफली। इसमें आप देखेंगे डफली का यूज होता है, डांसर डफली लेके डांस करते हैं। अगला है लूर, ठीक है, इस लूर, लूर ये डांस होता है, ये विमेन ही परफॉर्म करती हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आपका गुग्गा, गुग्गा, गुग्गा दोस्तों, ठीक है। अगला है धुमाल ते झूमर, ठीक है। झूमर आपने ऊपर भी देखा, झूमर यहाँ पे भी देखने को मिलता है, बाउंड्री स्टेट है, मोर और लेस थोड़ा थोड़ा सेम ही है दोस्तों। फोक डांस की एक और बात समझना, ऐसा नहीं है कि भाई अगर कोई फोक डांस एक स्टेट में है तो वो सेम हूबहू दूसरे स्टेट में नहीं हो सकता, हो सकता है, क्योंकि जब बाउंड्रीज लगती है ना, बाउंड्रीज दोस्तों, बाउंड्रीज पे कई सारी चीज़ें सेम होती हैं, लैंग्वेज सेम होती है, खान पान सेम होता है, तो डांस भी सेम होता है दोस्तों, याद रखना, ठीक है। चलो अब इसको किस तरीके से याद करेंगे दोस्तों, हरियाणा, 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 ठीक है, हरा के आना, हरियाणा मीन्स हरा के आना। आपको भी आपके एग्जामिनेशन में हरा के आना है दोस्तों। स्टडी नॉर्म्स के हमारे जितने बच्चे हैं हरा के आएंगे, पूरे के पूरे जम्मू एंड कश्मीर के बच्चों को याद रखना, ठीक है जी। हरा के कैसे आएंगे दोस्तों, हराने के लिए आपको अपने आप को भूलना पड़ता है। अगर आपको कुछ प्रोड्यूस करना है, you have to die दोस्तों, मरना पड़ता है। बीज देखा ना आपने, बीज दोस्तों, बीज को ज़मीन में बोते हैं, वो अपने आप को ख़त्म करता है, पहले वो मरता है और मरने के बाद उसमें से जब पौधा निकलता है फिर एक नई ज़िंदगी स्टार्ट होती है, ठीक है। कुछ बड़ा करने के लिए दोस्तों आपको अपने आप को भूलना पड़ेगा, मारना पड़ेगा, ठीक है जी। अब भूलना कैसे है, चाहे फॉग हो, फॉग समझते ना, धुंध, बड़ी ठंड हो, फॉग पड़ती है तो फॉग हो, चाहे लूर यानी कि लू हो, गर्मी में चलती लू, गर्म हवाएं, लू बोलते हैं ना हम, तो लू हो चाहे दोस्तों फॉग हो, सर्दी का टाइम हो, गर्मी का टाइम हो दोस्तों, आपको हरा के आना है सबको, आपको मेहनत करनी है दोस्तों, ठीक है। डफ, डफ, डफ का मतलब डफना, डफना, डफना पंजाबी का वर्ड है, डोगरी का भी वर्ड है डफना, कि मतलब डफना मीन्स होता है खाते जाना, खाते जाना किसी चीज को, ठीक है। डफना उसको बोलते हैं, ला डफला, तू डफला, मीन्स तू खा ले भाई, डफला, ठीक है जी। आप देखें हरियाणा के जो लड़के हैं, हरियाणा के जो लड़के लड़कियां हैं, बड़े पहलवान होते हैं दोस्तों, ना वो गर्मी देख रहे, ना वो फाग देख रहे, ना वो लू देख रहे दोस्तों, और खाना खाए जा रहे हैं। पहलवान अभी तो बनते हैं, डफी जा रहे हैं, डफी जा रहे हैं, ठीक है, तो डफ रहे हैं वो, इसलिए पहलवान बनते हैं। और पहलवान बनते हैं, नाम रोशन करते हैं तो दोस्तों फिर नाम उनका कहाँ पे आता है दोस्तों, गूगल में ही आता है फिर दोस्तों नाम, गूगल में, ठीक है। नीरज चोपड़ा, ठीक है जी, नीरज चोपड़ा देख लें, बजरंग पूनिया देख लें, और कितने सारे हमारे रेसलर्स हैं, ठीक है। तो दोस्तों नाम कहाँ पे आता है फिर? गूगल में, गुग्गा, याद रखना दोस्तों। फाग जो है बोल रहा है ये फार्मर्स परफॉर्म करते हैं in the month of Phagun, February का मंथ होता है। चलो भाई, डाफ बोल रहा है फाग डांस जो है ये भी एक सीजनल डांस है। सीजनल डांस का मतलब जब फार्मर्स की प्रोडक्शन हो जाती है, हार्वेस्टिंग होती है, ये लिखा है when crop is ready to get harvested. डाफ भी तभी होता है दोस्तों, डाफ का मतलब डफली, ड्रम टाइप एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उससे नाम आता है। लूर विमेन परफॉर्म करती हैं। गुग्गा दोस्तों, गुग्गा एक व्यक्ति का नाम है, वो संत है दोस्तों, एक हीरो है लोकल, आप देखेंगे जिसे गुग्गा पीर के नाम से भी जानते हैं। ये गुग्गा पीर जो है ये दोस्तों नागों के देव माने जाते हैं, ठीक है, नाग देव माने गया है इनको भी, ठीक है दोस्तों। तो गर्मी में और नाग नाग वगैरह से बचने के लिए दोस्तों इनकी पूजा वूजा भी की जाती है, याद रखना। लोकल फोक हीरो है who is worshipped by both Hindus and Muslims, Gugga Pir बोलते हैं दोस्तों, ठीक है जी। हरियाणा में ही दोस्तों, हरियाणा के ही ये पीर हुए, हिसार, हिसार हरियाणा के ही ये दोस्तों पीर हुए हैं, हीरो है, ठीक है। चलो दोस्तों, ठीक है, तो हरियाणा है, जब अगर बंदों को हरियाणा है तो फिर आपने ना तो फॉग देखना है, ना आपने लू देखनी है, रोटी पहलवान बनना है, डफनी पड़ेगी, फिर नाम तुम्हारा गूगल में आएगा भाई, ठीक है जी। चलो भाई, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, और धमाल यहाँ पे भी है और झूमर यहाँ पे भी है दोस्तों। धमाल आपको पंजाब में भी देखने को मिलती है, याद रखना। धमाल जो है, डांस जो है वो पंजाब में भी देखने को मिलेगा दोस्तों, ठीक है। चलो भाई आगे आगे चलो भाई, अगला है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में अगर आप देखेंगे, पहले सबसे पहले हम देखेंगे मार्शल आर्ट तोड़ा। वो क्या है? तोड़ा दोस्तों। ये देखा है स्पोर्ट डांस लिखा है इसको, मार्शल आर्ट की फॉर्म लिखा है दोस्तों। गतका एक हो गया, तोड़ा दूसरा हो गया दोस्तों, याद रखना, तोड़ा दूसरा हो गया, याद रखना दोस्तों। इसके बाद है दोस्तों नाती, देन जोरा, ठीक है, देन उसके बाद दमन, देन उसके बाद राक्षस, चोलंबा, छम डांस, देन उसके बाद दांगी, देन उसके बाद शंद एंड शाबू, ठीक है दोस्तों, शंद एंड शाबू एंड छपली, छपली दोस्तों ये डांस है। वेरी सिंपल दोस्तों, इसको कैसे याद करेंगे देखो अभी कैसे याद करेंगे। Folk dances of Himachal Pradesh को किस तरीके से याद करेंगे, थोड़ा, ठीक है, थोड़ा आप थोड़ा थोड़ा नाटी, नाटी समझ रहे, छोटा है जो आपका कम हाइट का बंदा है, या फिर आप नॉटी एक आपका दूसरा भी होता है जो बंदा शैतान होता है, ठीक है जी, शैतान होता है। तो दोस्तों आप देखें, याद रखना, थोड़ा नॉटी, ठीक है नहीं, नॉटी दमन, थोड़ा, ठीक है जी, दमन जो है थोड़ा नॉटी है, इसने उसने क्या कर दिया, हिम पे, हिम, हिम का मतलब हिमाचल याद रखना, हिम, हिम, ठीक है, हिम जो हिमाचल है, ठीक है, हिम पे क्या कर दिया, राक्षस का चोला जो है वो पहन लिया दोस्तों, राक्षस का चोला पहन लिया। राक्षस को ना चोला वोला एकदम माला वाला, माला भी है दोस्तों, हिमाचल प्रदेश का एक डांस माला भी है, माला डांस, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में थोड़ा नाटी जो आपका दमन लड़का है, नोटी जो वो नोटी है, दमन जो थोड़ा नोटी है, हिम में क्या कर दिया, राक्षसों का चोला पहन के माला पहन के दोस्तों कर रहा है पखंड, और हाथ में पकड़ी हुई है डांग, वो होती ना ऐसे भूत जैसा ऐसे बना होता है, हाथ सा डांग में पकड़ी हुई, डांग मीन समझते हैं, ये भी डोगरी का वर्ड है, पंजाबी का वर्ड है दोस्तों, डांग। डांग का मतलब होता है स्टिक, ठीक है जी। चलो भाई वो करके डांग वूंग पड़ के दोस्तों सांड के ऊपर बैठा हुआ, आपको पता ना ऐसा सांड जो होता है डरावना जैसा होता है, तो भूत मान लो जी जैसे आप वो भी देखेंगे, तो यमराज जो है दोस्तों वो अग्रेसिव होता है, ऐसे आपको मौत का जो भगवान होता है यमराज, ठीक है, लेने के लिए आता है जब कोई मर जाता है, तो वो भी भैंसे के ऊपर आता है, सांड के ऊपर आता है, याद रखना। तो ये जो आन, ये आपका दमन है ना, दमन जो है ये थोड़ा सा नोटी जो लड़का है, ये राक्षसों का चोला वोला पहन के और हाथ में डांग लेके सांड के ऊपर बैठा हुआ है दोस्तों, ठीक है। अब, अब याद कर रहे हैं यार, करो कैसे भी तरीके से, ठीक है। सांड की तरह कर रहा है और बल्कि सांड चल रहा है ऐसे छप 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 चल रहा है भाई, याद रखो बस सिंपल सांड जो है आपका चल रहा है, तो बस सिंपल यही तो है और क्या, बस इतनी सी बात याद कर लेना दोस्तों। अच्छा एक थोड़ी सी ये बात समझ लेना, एक ये जो डांस है ना छम, छम डांस दोस्तों, छम डांस आपको कई रीजन्स में देखने को मिलता है दोस्तों। याकछम आपको ये सिक्किम में भी देखने को मिलता है, आपको लद्दाख में भी देखने को मिलता है, और हिमाचल प्रदेश का बॉर्डर भी लद्दाख के साथ हो तो वहाँ पे बुद्धिस्ट कम्युनिटी होती है, तो बुद्धिस्ट कम्युनिटी दोस्तों ये मनाती है Buddhist to avoid evil spirit. इसमें दोस्तों मास्क, भूत जैसा एक मास्क लगाया जाता है, वो भूतों को भगाने के लिए वो डांस वगैरह किया जाता है। मॉन्क्स प्रीस्ट वगैरह जो होते हैं ना बुद्धिस्ट, वो भी इसको परफॉर्म कर रहे होते हैं, याद रखना दोस्तों। इस तरीके से याद कर लो। थोड़ा नाटी कौन, दमन, राक्षस का चोला माला पहन के सांड के ऊपर बैठा है, डांग पकड़ी है हाथ में, और छम तो दोस्तों है ही है, याद रखना, और छप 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 चल रहा है दोस्तों। चलो भाई, Sand and Shabu are two popular dance forms in Himachal Pradesh, generally performed by the Buddhist monasteries. ये भी बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज में, मोनास्ट्री मतलब जो उनका मंदिर होता है, जो उनका चर्च होता है वो, in the loving memory of Buddha. चलो भाई, बोलता है लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों इसका ओरिजिन हुआ सांड एंड शाबू, याद रखना दोस्तों, ठीक है, सांड के ऊपर बैठा हुआ। तो हमारे पास हो गया दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर छोड़ो, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल हो गया, तीन हो गए दोस्तों। अगला चलते हैं दोस्तों, अगला क्या है जी, उत्तराखंड। उत्तराखंड, ठीक है, चलो उत्तराखंड समझ लेते हैं, उत्तराखंड, ठीक है। अब दोस्तों याद रखना नंबर वन डांस है गढ़वाली, गढ़वाली डांस दोस्तों। उत्तराखंड की एक, देखो दो डिवीजन है दोस्तों उत्तराखंड में, एक है कुमाऊं डिवीजन, एक है गढ़वाल डिवीजन, ठीक है दोस्तों। जैसे हमारे जम्मू एंड कश्मीर में दो डिवीजन है, जम्मू डिवीजन, वैसे ही दोस्तों कश्मीर डिवीजन। तो गढ़वाल रीजन है और आपका कुमाऊं रीजन है। तो गढ़वाल तो आपको सीधे ही पता होना चाहिए, उत्तराखंड गढ़वाल, गढ़वाल डांस कौन सा, गढ़वाली, गढ़वाली तो याद रहेगा, गढ़वाली मतलब घरवाली समझ लें, घरवाली, ठीक है भाई। घरवाली भाई जब कजरा लगा रही हो ना, घरवाली कजरा समझते हैं, ब्लैक कलर का वो कजरा मोहब्बत वाला, आंखों में ऐसा डाला, कजरे ने ले ली मेरी जान, हाय मैं तेरे कुर्बान, वो तो कजरा लगा रही घरवाली जो है क्या कर रही है, कजरा लगा रही है दोस्तों। तो जब कजरा लगाते हुए घरवाली को कमायूं, कमायूं, ठीक है, कमाऊं रीजन, काम बता दिया ना आपने, मतलब मेकअप वेकअप कर रही है यार, उसको आप काम बताए जा रहे हो तो उसका मेकअप ही गल जाना सर। तो घरवाली को कजरा लगाते हुए अगर आपने काम बता दिया ना, ठीक है जी, तो भाई इतने जोर से चिल्लाएगी ना, याद रखना, याद रखना, चोलिया, चिल, चो, चोलिया को आप चिल्ला लिया समझ लें, ठीक है जी, ठीक है। तो वो जोर से चिल्लाएगी ना भाई कि तुम भागोगे, तुम तो छोटे हो अभी, तुम क्या समझोगे, चलो हमें हमारे जैसे लोगों को पता ना घरवाली का गुस्सा, ठीक है। तो बस घरवाली को कजरा लगाते हुए काम ना बताएं दोस्तों, कमाई रीजन ना बताएं, इतना जोर से चिल्लाएगी, चिल्लाने से दोस्तों ये आपका चोलिया, चोलिया दोस्तों अगेन ये उत्तराखंड का एक मार्शल डांस है दोस्तों, इसको बोल दिया स्वॉर्ड डांस। ये इमेज आप देख सकते हैं दोस्तों, स्वॉर्ड्स एंड शील्ड्स इन्होंने पकड़ी हुई है, शील्ड हाथ में पकड़ी हुई है। तो इस तरीके से आपको बस उत्तराखंड में एक ही याद रखना है, वो है गढ़वाली। घरवाली को कमायूं, काम भाई काम नहीं बताना उसको, ठीक है जी, काम नहीं बताना। क्यों? वो जब कजरा वजरा मेकअप वेकअप लगा रही होगी तो भाई जोर से चिल्ला देगी, तुम रो पड़ोगे, याद रखना, तुम तो नहीं हमारे जैसे रो पड़ेंगे। चलो भाई अगला दोस्तों है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कुछ खास फोक डांसेस नहीं है जो इंपॉर्टेंट है। एक है दोस्तों नौटंकी। नौटंकी का मतलब पहले ही ड्रामा होता दोस्तों। नौटंकी इज एक्चुअल प्रॉपर डांस नहीं है कोई, ये डांस भी है, डांस के साथ थोड़ी सिंगिंग भी है, सिंगिंग के साथ थोड़ा ड्रामा भी है, यानी कि ये पूरा एक थिएटर फॉर्म है दोस्तों, ठीक है जी, थिएटर है। जैसे ही हमारे यहाँ पे भांड पाथर है ना, वैसा ही दोस्तों नौटंकी है। नौटंकी के बाद अगली डांस फॉर्म है दोस्तों रासलीला। रासलीला भी आपका एक थिएट्रिकल फॉर्म है दोस्तों, बीच में थोड़ा बहुत डांस भी हो जाता है दोस्तों, which is not performed in many Indian state. Here the story revolves around Lord Krishna, ठीक है जी, charming childhood, adolescence, early youth, which explore the relationship Lord Krishna with Radha. Raslila, Raslila समझते हैं ना, रासलीला का मतलब ही ये है कि वो जो दोस्ती यारी मोहब्बत समझ रहे हैं आप, तो वो कृष्णा की उसमें डिपिक्ट की जाती है, एक थिएटर फॉर्म है दोस्तों, याद रखना। और कजरा यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगी, कजरी एंड जोरा यहाँ पे भी देखने को मिलेगा, एंड छपली यहाँ पे भी देखने को मिलेगा दोस्तों, याद रखना। क्यों दोस्तों, उत्तर प्रदेश भी अगर आप देखेंगे, उत्तर प्रदेश जो है वो भी हिमाचल प्रदेश की आप देखेंगे बाउंड्रीज पे पड़ता है, बट ये आपको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको आप छोड़ भी दें। ये पूछेगा दोस्तों आप हिमाचल प्रदेश, इसको आप बोलेंगे उत्तराखंड, कजरी तो आपको पता है उत्तराखंड, जोरा भी उत्तराखंड, छपली आपका हिमाचल प्रदेश है। तो यहाँ पे आप दो कम से कम दोस्तों याद कर लें, वो है नौटंकी और रासलीला, यही पूछेगा। उत्तर प्रदेश में कम से कम दो याद कर लें, नौटंकी और रासलीला दोस्तों। होप आपको मजा आ रहा है, सब चीजें समझ आ रही हैं, इसी तरीके से निमोनिक से याद। अच्छा दोस्तों, और मैं आपको बता दूं, अच्छा लाइव क्लासेस का शेड्यूल वगैरह आपने देख लिया होगा, ठीक है, हमारा कैसा है, ठीक है। चलो दोस्तों आगे। अच्छा एक बात और समझ लो मेरी, एक बात और समझ लो, अगर आप में से जितने लोग Jkp constable की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, तो वो हमारे पेड बैचेस में भी जुड़ सकते हैं, ठीक है, जिसका नाम है ZIDD, जिसका नाम है ZIDD। डिस्क्रिप्शन में उसका दोस्तों लिंक है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, मंडे से हमारी लाइव क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, प्रिंटेबल पीडीएफ्स मिलेंगे, ठीक है। और आप यार ये नहीं कि मतलब या बाकियों के मैंने कोर्स देखे भाई पूरे के पूरे रिकॉर्डेड वीडियो डाल के दे दी भाई, उसमें हज़ार वीडियो कैसे पढ़ेंगे यार, ठीक है जी। कोई तरीका नहीं है समझाने का, कुछ नहीं है। जैसे अभी देख रहे हैं हम पढ़ रहे हैं, बस इसी तरीके से मजाक में हमने पूरा पूरा पढ़ लेना है। और टॉपिक वाइज टॉपिक आपको दोस्तों टेस्ट मिलते हैं, फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी मिलेगा, कंप्लीट पैकेज आपको, आप हमारे साथ जुड़ के इसको ले सकते हैं, आपको वो लेना चाहिए, आपका बहुत उसमें बेनिफिट हो जाएगा दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों। Now folk dances, folk dances of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh centre है दोस्तों, मध्य प्रदेश, मध्य नाम से ही पता लग रहा है दोस्तों, सेंटर, सेंटर दोस्तों, इंडिया का सेंटर दोस्तों। चलो जी, जवाहर डांस, मटकी डांस, फूल पत्ती डांस, खड़ा नाच, ग्रिदा डांस, ठीक है जी, Grida dance, these are important dances of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh दोस्तों, ठीक है। नंबर वन देख लेते हैं, Jawahar dance also known as harvest dance, क्योंकि ये हार्वेस्ट डांस है। To appease the god and express gratitude for the bountiful season, the dance is performed during the harvest and reaping season दोस्तों। ये हार्वेस्ट सीजन में किया जाता है दोस्तों, भगवान को thank you किया जाता है, डांस किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों मटकी डांस। मटकी डांस तो दोस्तों क्या होता है, औरत जो है डांसर जो भी होगा वो अपने सर पे क्या रखेगा, मटकी रखेगा। ये इमेज थोड़ी छोटी होगी तो, लेकिन इसके सर में क्या है, मटकी होती है। और उसको आप देखेंगे डिफरेंट वो बॉडीली मूवमेंट्स करेगा और मटकी दोस्तों कहीं भी नहीं जाती। इसमें दिखाया जाता है बॉडी का पूरा स्ट्रक्चर, स्ट्रेंथ, कंट्रोल, ठीक है, मटकी। नेक्स्ट है दोस्तों आपका फूल पत्ती। फूल पत्ती जो है ये दोस्तों आपकी जो अनमैरिड गर्ल्स हैं वो इसको करती हैं। Performed on the occasion of Holi, Holi, ठीक है, रंगों का त्योहार दोस्तों होली, उस टाइम पे भी देखें रंगोली वगैरह बना रहे होते हैं हम, ठीक है, उससे तो फूल पत्तियां तो तब भी बनती हैं दोस्तों, याद रखना। देन दोस्तों आपका है खड़ा नाच और ये है आपका ग्रिदा। वो क्या है दोस्तों, ग्रीदा। ग्रीदा में दोस्तों जो डांस है, ग्रीदा में तीन फेसेस होते हैं दोस्तों, बेस्ड ऑन पेस। पहले जब ये डांस स्टार्ट होता है तो मूवमेंट थोड़ा स्लो होता है दोस्तों, उसको बोला है सेला, ठीक है। देन मिडिएट, जब आप सेंटर में पहुंचते हो डांस के आपकी परफॉर्मेंस को, मूवमेंट थोड़ी चेंज होती है दोस्तों, वो है सेला लड़की, ठीक है। और तीसरा दोस्तों है मूवमेंट लास्ट में जो क्लाइमेक्स होता है डांस का, उसमें और ज्यादा तेज हो जाता है दोस्तों, वो है आपका सेला बधूनी, सेला बधूनी। तो ये तीन फेसेस जो है कई किताबें अलग अलग बोलती हैं, लेकिन ये ग्रिदा डांस का ही पार्ट है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना दोस्तों। सिंपल है दोस्तों। भारत का सेंटर क्या है? मध्य प्रदेश। जवाहर, जवाहर से क्या याद आ रहा है? जवाहरलाल नेहरू साहब क्यों है, हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर है। तो दोस्तों हमारे जवाहरलाल नेहरू साहब जो है इंडिया के सेंटर में खड़े हैं, इंडिया के मध्य में खड़े हैं। सर कैसे, क्या लेके खड़े हैं? भाई एक मटका लेके खड़े हैं, मटका लेके, और उस मटके के ऊपर बड़ी फूल पत्तियां की डिजाइनिंग हुई है। इमेजिन करें दोस्तों, आप विजुअलाइजेशन करें, हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब, उनको वैसे भी फूल पत्तियां पसंद थी, गुलाब का रोज़ जो है रोज़ बड़ा पसंद करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इंडिया के मध्य में खड़े हैं, मध्य कैसे खड़े हैं भाई? मटका लेके खड़े हैं, मटके के ऊपर फूल पत्तियां बनी हुई है दोस्तों, याद रखना, ठीक है जी। आप तो ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू साहब हो गए, मध्य से मध्य प्रदेश, ठीक है, क्या लेके खड़े हैं? मटकी, मटकी लेके खड़े हैं तो खड़ा नाच, मटकी के ऊपर फूल पत्तियां बनी हुई हैं दोस्तों, ये है। अच्छा ठीक है, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो दोस्तों तो प्लीज़ इसको लाइक वाइक भी थोड़ा कर देना यार, तुम करते ही नहीं हो, माए ऐसे चले जाते हो, क्या फ़ायदा हमारा। चलो भाई आगे चलेंगे, ठीक है, ये हो गया मध्य प्रदेश हो गया ना। मध्य प्रदेश से ही अगली जो स्टेट निकली, मध्य प्रदेश से 2000 में मध्य प्रदेश को बाइफरकेट करके मध्य प्रदेश से निकाली एक स्टेट छत्तीसगढ़। ना दोस्तों छत्तीसगढ़ में देखते हैं दोस्तों कौन कौन सा आ, आपके डांसेस होते हैं दोस्तों। नंबर वन है दोस्तों गौर मारिया, क्या है? गौर मारिया, ठीक है। दूसरा है पंथी, तीसरा है साइला, साइला, ठीक है। चौथा है सुआ, अगला है रौत नाच, इंपॉर्टेंट है रौत नाच, और पांचवा है पंडवानी, क्या है? पंडवानी दोस्तों, ठीक है। आप दोस्तों इसको समझो दोस्तों, छत्तीसगढ़ पहला तो ये से गौर मारिया दोस्तों, गौर मारिया एक ऐसा डांस है, इसमें आप देखेंगे cowries and plumes of peacock feathers, ठीक है, and make their way to the dancing ground दोस्तों। इसमें दोस्तों हेड गियर पहना जाता है, ठीक है, हेड गियर पहना जाता है, और मोर पंख नहीं होता दोस्तों, डांसर्स मोर पंख लगाते हैं, इमेज लगाना मैं भूल गया, मोर पंख लगाते हैं दोस्तों, ठीक है। गौर मारिया दोस्तों इसका डांस होता है छत्तीसगढ़ में ये दोस्तों होता है। अगला है आपका पंथी। पंथी बोल रहा है जी गोंड ट्राइब आपको देखने को मिलती है एक छत्तीसगढ़ में, वो लोग इसको परफॉर्म करते हैं। ये इतना नहीं इंपॉर्टेंट, आपको सीधे ही पूछ लेगा भाई कौन सा डांस कहाँ होता है, that's it, इतना पूछता है दोस्तों, याद रखना दोस्तों। ये है दोस्तों पंथी डांस की इमेज देख लें, ये ये, ये एक दूसरे के ऊपर चढ़े हैं। अगला है दोस्तों आपका साइला, ग्रुप ऑफ वुमेन, ठीक है जी, folk dancing in circle while singing folk song and shaking small bamboo sticks called saila. In bamboo sticks को ही दोस्तों साइला बोलते हैं। ये आप देखेंगे इन्होंने स्टिक्स पकड़ी हुई हैं दोस्तों अपने हाथ में। अगला है दोस्तों सुआ। सुआ जो है दोस्तों आपका क्या है, विमेन डांस करती हैं, और इधर ये पैरेट का कॉस्ट्यूम इन्होंने पहना होता है। सर पे अगर आप दोस्तों देख पा रहे होंगे तो ये आप देखेंगे ऑरेंज ग्रीन रेड कलर का इन्होंने इस तरीके से कुछ कॉस्ट्यूम जैसा पहना हुआ है, पैरेट बने हैं दोस्तों सुआ।
रौत नाच, रौत नाच दोस्तों, रौत नाच अगर आप देखेंगे इसमें भी क्या करते हैं, ये डेकोरेटिव मास्क पहनते हैं, क्लॉथ्स पहनते हैं जो कि पत्तों के ब्रांचेस के बने होते हैं, and to imitate various animals, animals की भूमिका निभा रहे होते हैं दोस्तों रौत नाच, रौत नाच, ठीक है दोस्तों। चलो भाई अब दोस्तों इस तरीके से बोल रहे हैं भाई छत्तीस, छत्तीसगढ़, ठीक है, तो आप बोलेंगे भाई छत्तीस जो लोग होते हैं ना, आप जो टॉप पहनते हो, आप जो पैंट्स पहनते हो दोस्तों, आपकी पैंट्स, आपकी जीन्स, ठीक है जी, छत्तीस लोगों ने जो है वो गौर करे या ना करे, बोलते ना छत्तीस लोग हैं जी, ठीक है जी। अब छत्तीस लोगों को कोई फर्क उससे नहीं पड़ता भाई तुम क्या पहनते हो, ठीक है जी, क्या पहनते हो, ठीक है। चलो भाई उसके बाद में तुम रात को बाहर जाओ, दिन को बाहर जाओ भाई दोस्तों, कैसे भी कपड़े पहन के जाओ, किसी को क्या पता लग रहा है दोस्तों। छत्तीस, अब समझ लो दोबारा से, दोबारा समझो, छत्तीस, ठीक है जी। तो आप समझे छत्तीस से आप याद रखना, आप छत्तीस से ऐसे थोड़ा बोलते ना पुष्पा राज झुकेगा नहीं साइला, मेरे को ना ही फर्क पड़ता, यहाँ भी बोला तो आप भी बोले, तो आप भी ये बोल सकते हैं साइला छत्तीस लोग घूर घूर के देख रहे हैं, गौर गौर से देखते हैं मेरी पैंट को, मेरी जीन को, लेकिन मेरे को कोई परवाह नहीं पड़ती दोस्तों, ठीक है जी। बस सिंपल सी बात रखना, मतलब साला <laughs> सॉरी साला छत्तीस लोग गौर से देखते हैं भाई, ठीक है। किसको देखते हैं भाई? मेरी टी शर्ट को देखते हैं, मेरी पैंट्स को देखते हैं, पैंट से पंथी साला, साला छत्तीस लोग कैसे देख रहे हैं? गौर से, गौर, ठीक है जी, गौर हो गया दोस्तों, ठीक है। चलो भाई और क्या है, रौत नाच एंड पंडवानी दोस्तों, एक दो इस तरीके से याद रखें, रौत ना, रौत, रौत, ठीक है जी। रौत क्या बोल रहा, रौब बोलो, रौत को रोब बोलो भाई, मेरा रौब भाई छत्तीस लोग देखते हैं गौर से, मेरे रौब को छत्तीस लोग देखते हैं गौर से, मेरी जीन्स को, मेरे पैंट्स को वो भी देखते हैं, हम नहीं परवाह मारते लेकिन, ठीक है। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं दोस्तों, हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों आपका folk dances of Bihar, Bihar, ठीक है दोस्तों, बिहार, बिहार से समझ लो दोस्तों आप बाहर, ठीक है। जात जाटिन, बखो बखायन एंड पनवारिया, विदेसिया एंड झिझिया, झिझिया। अब दोस्तों समझो, जात जातिन पहला नंबर ये एक कपल डांस होता है, एक लड़का और एक लड़की होती है, ये डांस कर रहे होते हैं, डिफरेंट अपने सुख दुख की बातें कर रहे होते हैं, डांस में ये दिखाया जाता है, ठीक है। बखो बखायन, पनवारिया, विदेशिया और बिरहा सॉन्ग्स। विदेशिया, विदेशिया मतलब विदेश, विदेश का मतलब अपने देश से बाहर, देश से बाहर मतलब अपने स्टेट से बाहर, अपने सिटी से बाहर। भाई बंदा बाहर, पहले पहले क्या होता था, लड़का जो है काम करने जाता था दोस्तों, चिट्ठियां भी इतने इतने टाइम तक पहुंचती थी उस टाइम पे, तो चलो चिट्ठियां भी नहीं होगी, तो ये एक दुख का गाने होते थे, जो बिरहा, बिरहा समझते हो ना, दुख होता है बिरहा, तो ये बिरहा के गानों पे विदेशिया डांस जो है दोस्तों ये करता है। अब दोस्तों ये समझे, ठीक है, जात जातिन, जात जातिन दोस्तों आप समझे, बिहार है ना, बिहार, ठीक है। अब अगर, अब बिहार समझे ना बाहर, ठीक है। अब अगर आपका बंदा या आपकी बंदी, आपका बंदा या आपकी बंदी, ठीक है जी, आपको साथ बड़ी झिक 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 बके जा रहे हैं, बके जा रहे हैं, सुन कोई राह नहीं एक दूसरे का, ठीक है जी। लड़कियां आपको पता है वैसे भी थोड़ी कम ही सुनती हैं और उनका लड़ाई का भी कोई लेवल तो होता नहीं है, कुछ भी अब कसूर हस्बैंड का ही निकलेगा, ठीक है जी। तो वही, तो अगर वाइफ किसी की क्या कर रही है जी, जिक जिक कर रही है, झिझियाँ, ठीक है, जिक जिक समझ लेना कर रही है, ठीक है जी, बखो बखायन, ठीक है जी, बकी जा रही है, बकी जा रही है, ठीक है, इज्जत से अब याद कराने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, बकी जा रही है, बकी जा रही है दोस्तों, ठीक है जी। बंदा क्या करे, चुपचाप करके भाई बाहर चले जाए, बाहर चले जाए, ठीक है जी। क्या बोले, मैं बाहर जाता हूँ। बंदी क्या कर रही है, बंदी <laughs> क्या कर रही है, बीवी क्या कर रही है, जिग जिग कर रही है, बके जा रही है, बके जा रही है, तो क्या बोलना, ठीक है भाई मैं बाहर जा रहा हूँ, मतलब बिहार मैं जा रहा हूँ बाहर। बाहर क्यों जा रहा हूँ भाई, ठीक है भाई बाहर जा रहा हूँ विदेश में, बाहर जाऊँगा मैं विदेश में, ठीक है जी, बाहर विदेश में चला जाऊँगा, उधर काम करूँगा, कम से कम बचूंगा, और ठीक है जी क्या करूँगा, जाके पान वान खाऊंगा, पान वान में नशा वशा होता ना, थोड़ा अपना दिमाग सेट करूँगा, इस तरीके से इसको याद कर लो, ठीक है जी। तो जिग जिग कर रही है, ठीक है जी, बक बक बकान हो रही है, बक बक ज़्यादा हो रही है, ठीक है भाई बाहर विदेश चला जाऊंगा भाई, ठीक है जी, पान वान खाऊंगा वहाँ पे जाके। बिहार में वैसे भी आपको पता पान वान ज़्यादा खाते हैं यूपी बिहार में, तो इस तरीके से आप याद कर लें। यूपी में तो रासलीला और नौटंकी हमने देखा है, तो ये हो गया दोस्तों बिहार। ये इमेजिन करना दोस्तों, इसको आप लिख भी लेना कहीं तो आपकी हेल्प हो जाएगी दोस्तों। अगला है दोस्तों उड़ीसा, अगला है उड़ीसा, ठीक है जी। उड़ीसा में पहला डांस आप याद कर रहे हैं मयूरभंज छाऊ दोस्तों, क्लासिकल डांस है। मयूरभंज छाऊ जो है एक क्लासिकल डांस है। क्लासी, इस क्लासिकल डांस के छाऊ के तीन वेरिएंट देखे थे, तो उड़ीसा में भी एक वेरिएंट था दोस्तों। उड़ता कौन है, मोर दोस्तों, मोर उड़ता, मैंने बोला वर्ड है दोस्तों, ठीक है जी, याद रखना। तो उड़ता कौन है, मोर, तो आपको मयूर तो याद रखना ही है दोस्तों, मयूर याद रखना दोस्तों। घुमारा, घुमारा, रणप्पा, बागनाच, बागनाच, दालखाई, सखी कंदई एंड गोतीपुआ। ये है दोस्तों उड़ीसा, ये है दोस्तों उड़ीसा। आप समझे। अब इसको क्या करेंगे आप, मयूर कॉन्टेक्स्ट बन गया, मयूर बन जा मैं पता उड़ीसा में। दोस्तों मयूर का एक सखी बन गया दोस्तों, सखी का मतलब होता है कंपेनियनशिप, दोस्त, सहेली, ठीक है जी। मयूर का एक सखी बन गया हुआ है, सखी कौन बन गया, वो बन गया है बाघ। बाघ कौन सा, टाइगर दोस्तों, ठीक है जी। अब टाइगर जो है दोस्तों, टाइगर जो है अब इसकी दोस्ती होगी, अब टाइगर इसको लगेगा जंगल में मोर को, ठीक है जी, टाइगर तो उधर रहता है, तो भाई उसको उधर घुमा रहा है, घुमा रहा है, घुमा रहा है, घुमा रहा है, घुमा रहा है। टाइगर पिकॉक को, मयूर को क्या कर रहा है, घुमा रहा है, घुमा रहा है, घुमा रहा है, भाई घुमा घुमा के, घुमा घुमा के, ठीक है, घुमा रहा है। रणप्पा, रन, रन भी, रनिंग भी करा रहा है। टाइगर तो पता है फास्टेस्ट है, फास्टेस्ट है भाई, तेज भागता है, तो ये भी रनप्पा, रनप्पा, ये भाई भाग रहा, भाई भाग रहा है, ठीक है जी। तो मयूर जो है, मयूर का दोस्त बन गया भाई बाघ, बाघ ले गया जंगल में, उसको घुमा रहा है, घुमा रहा है, रनिंग करा रहा है, रनअप करा रहा है, भाई थक गया, थक गया वो, पर अब मेरे को लगी है भूख, बोला लाओ जी खाना, खाना। अब टाइगर खाना क्या खाएगा, टाइगर खाता है मांस, बोला मैं तो भाई जानवर मार के खाऊंगा, वो बोल रहा है भाई मैं नहीं खा सकता, मोर बोल रहा है, तो ठीक है भाई, उसको बोल रहा है जी दाल खा ले फिर तू, दाल खाई, ठीक है जी, उसको बोल रहा तू दाल खा, तो फिर उसको दाल खिला दी दोस्तों, सखी तो है ही है, ठीक है जी। तो दोस्तों मोर का सखा या मोर का सखी कौन बन गया, बाघ, बाघ बन गया। इसको घुमा रहा है, घुमा रहा, थक गया दोस्तों, फिर दाल खिला दी, ठीक है जी। आगे आगे दोस्तों आपकी गोची पुआ, इस तरीके, इसी तरीके से याद कर लो दोस्तों, हो गया दोस्तों। चलो भाई नेक्स्ट है दोस्तों आपका राजस्थान। राजस्थान में number one very very important Kalbelia. Kalbelia दोस्तों यूनेस्को द्वारा रिकॉग्नाइज्ड एक डांस है, कलबेलिया डांस दोस्तों, ठीक है। कलबेलिया दोस्तों, कलबेलिया समाज करता है, ये बंजारा समाज होता है, इधर उधर इधर उधर इनके चलता रहते हैं, घूमते रहते, गाना बजाते हैं, गाते रहते हैं दोस्तों, और नाचते नाते रहते हैं। तो वही दोस्तों ये कलबेलिया समाज है। ये देखा आपने ब्लैक कलर के ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है यहाँ यहाँ तक दोस्तों, वाइट कलर के बैंगल्स, आयो रे आयो रे आयो मारो ढोलना। वो दोस्तों जो आपका जो सॉन्ग है, ठीक है, कल्चरल प्रोग्राम में भी दिखाया जाता है, वो कलबेलिया डांस है दोस्तों, ठीक है। दूसरा है दोस्तों घूमर, घूमर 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 घूमे रे, आपने सुना होगा ये गाना, पद्मावत मूवी में शायद ये गाना है, ठीक है, घूमर घूमर घूमे, ठीक है। तो भाई ये तो स्टेट डांस ऑफ राजस्थान भी है, ये तो दो याद रखना ही है, कलबेलिया और घूमर, ठीक है। राजपूत की जो लेडीज हैं दोस्तों वो डांस करती थी दोस्तों इसके ऊपर। अब जाते थे राजा लोग, जाते थे युद्ध करने, तो युद्ध करके जब वापस आते थे तो जिंदा वो लोग हैं तो खुशी में तो घूमर डांस करते दोस्तों, घूम घूम के। ये देखें घूम रहे हैं इधर दोस्तों, ये फ्रॉक देखें उड़ रही है, ठीक है। चलो भाई अगली डांस है दोस्तों कच्चो घोड़ी। कच्चो घोड़ी, कच्चो घोड़ी इसलिए, घोड़ी मीन्स हॉर्स की जो बीवी है मेयर, घोड़ी जो है दोस्तों ये देखेंगे तो ये घोड़े का कॉस्ट्यूम पहन के दोस्तों डांस किया जाता है, याद रखना कच्चो घोड़ी। और एक है दोस्तों आपका भवाई। भवाई दोस्तों जो डांस होता है ये भी एक मटकी डांस होता है, याद रखना, भवाई डांस मटकी डांस। तो भवाई आपका राजस्थान में भी है, भवाई आगे चल के आपको गुजरात में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो राजस्थान में दोस्तों एक तो कलबेलिया, ये तो दोस्तों आपको याद नहीं रखना है कलबेलिया, ठीक है, कलबेलिया। कलबेलिया के बाद में घूमर, ये सीधा याद रखना आपको, कलबेलिया घूमर, कच्चो घोड़ी, ये भी आप सिंपल याद कर सकते हो दोस्तों। अगला है आपका तेरा ताली, तेरा ताली, ये दोस्तों राजस्थान में आप याद कर लो, ये दोस्तों आप राजस्थान में याद कर लो, ठीक है। साथ में दोस्तों अभी देख लेते हैं हम folk dances of Gujarat. Gujarat का very famous garba and dandiya, ये तो पता ही है आपको, जेठा लालो देखा, जब देखो गरबा कर रहे, डांडिया कर रहे, डांडिया आपको पता स्टिक डांस होता है, स्टिक से ऐसे मार मार के नवरात्रास वगैरह पे दोस्तों ये डांस होता है आपका, ठीक है। तो ये आपका गरबा हो गया, ये आपका डांडिया हो गया, ये तो याद रखना दोस्तों। अगला है दोस्तों आपका टिप्पणी और भवाई यहाँ पे भी देखने को मिलेगा जो कि एक मटकी डांस है। टिप्पणी गुजरात, रात दोस्तों रात को बाहर जाओगे, जल्दी लेट घर नहीं आओगे, लेट आओगे तो आपको ना टिप्पणी बड़ी मिल जाएगी पेरेंट्स से, भाई टिप्पणी सुनाई जाएंगी, पीछे पड़े हैं पड़े हैं पड़े हैं, हट ही नहीं रहे, आप बोलेंगे एक बार कर पापा अभी चुप करो, चुप करेंगे नहीं, टिप्पणी आपको मिलती रहेगी दोस्तों, रात को नहीं आओगे तो घर, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तक ही रखेंगे, ये एक इसका पहला पार्ट है, फोक डांसेस का पार्ट वन है, इसके और भी पार्ट्स आएंगे ताकि ये आप अच्छे से याद कर लो, उसमें मैं आपको पढ़ाऊंगा दोस्तों। बाकी आप, आप हमारे कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं, अगर आप ग्रेजुएट हैं तो बुनियाद में एनरोल कर सकते हैं, सिर्फ जेकेपी में जाना है दोस्तों वो जेकेपी में भी जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है जी। चलो जी, thank you very much, have a great day.